नमस्कार दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम Johnson Ring Counters के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इस काउंटर के कुछ की पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। पहले तो ये कि ये जो काउंटर है ये आपका सिंक्रोनस काउंटर है, यानी इस काउंटर में जितने भी फ्लिप फ्लॉप्स आप यूज़ करोगे सभी फ्लिप फ्लॉप्स को एक external clock pulse at a time supply की जाएगी। दूसरा ये है दोस्तों कि इसी काउंटर को हम Twisted Ring Counter भी बोलते हैं, यानी अगर रिंग काउंटर का कुछ स्मॉल मॉडिफिकेशंस हम करें तो उससे हमारा Twisted Ring Counter बन जाएगा। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, Johnson Ring Counter को हम Switch Tail Counter भी बोलते हैं। फिर दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें हमारी जो पॉसिबल नंबर ऑफ स्टेट्स हैं वो कितनी होंगी, वो होती हैं दोस्तों two into number of flip flops. अगर दोस्तों फ्लिप फ्लॉप्स आप फोर यूज़ करते हो तो two into four that is eight, तो आठ हमारी पॉसिबल स्टेट्स बनेंगी। इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है और कॉम्पिटिशन्स में इस टाइप से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं इसके Circuit डायग्राम की। Circuit डायग्राम में मान लीजिए मैं यहाँ पे तीन फ्लिप फ्लॉप्स का ring count Johnson ring counter use करना चाहता हूँ, तो ये आपका डी नोट है, ये डी वन है, ये डी टू है। तो सबसे पहले जो डी नोट है वो आपका डी वन की इनपुट बन जाएगा, क्यू नोट है, क्यू वन है वो आपका डी टू का इनपुट बन जाएगा, और यहाँ पे दोस्तों जो आपका क्यू टू है, अब ये क्यू टू आपका फाइनली इस डी नोट में जाएगा, लेकिन unlike ring counter. Ring counters में हम इसका डायरेक्ट कनेक्शन कर देते थे जो कि एक रिंग बनाता था, लेकिन यहाँ पे इसको हम Twisted Ring Counter भी बोलते हैं, यानी यहाँ की जो आउट है, आउटपुट है, अगर मैं उसको ट्विस्टेड कर दूँ या उसको अगर मैं नोट गेट से पास करा दूँ तो फिर दोस्तों इस Circuit को हम बोलेंगे Johnson Ring Counter या Twisted Ring Counter. अब इसके बाद आप सब जानते हो कि ये आपका सिंक्रोनस काउंटर है, तो जो क्लॉक पल्स है वो हम पॉजिटिव एज ट्रिगरिंग यूज़ करेंगे और जो एक्सटर्नल क्लॉक पल्स है वही क्लॉक पल्स आपकी सभी फ्लिप फ्लॉप्स पे एट ए टाइम सप्लाई की जाएगी। तो ये आपका कंप्लीट डायग्राम बन चुका है Johnson Ring Counter का। अब यहाँ पे मान लेते हैं कि हमारे जितने भी काउंटर हैं, जितने भी फ्लिप फ्लॉप्स हैं, उन सबकी जो आउटपुट है वो हमने रीसेट करके रखी हुई है, तो इसका मतलब सबकी आउटपुट आपकी ज़ीरो है। यानी जब क्लॉक पल्स आपकी ज़ीरो है, क्लॉक पल्स आपने अप्लाई नहीं की है, तो उस टाइम पे सभी फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट आपकी ज़ीरो है। तो अगर आप फर्स्ट क्लॉक पल्स अप्लाई करने से पहले इनपुट का स्टेटस चेक करोगे, तो ये मैंने यहाँ पे टेबल बना रखी है दोस्तों ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। बी वन का मतलब है बिफोर फर्स्ट क्लॉक पल्स आपके जो इनपुट्स हैं वो क्या होंगे। तो दोस्तों ये क्यू टू है जो जीरो क्लॉक पे क्यू टू जीरो है, इस जीरो को दोस्तों यहाँ से पास करेंगे ये हाई लॉजिक बन जाएगा। इसका मतलब आपका जो डी नोट है बिफोर फर्स्ट क्लॉक वो हाई लॉजिक होगा। और जो दोस्तों डी वन है वो आपका क्या है, इनडायरेक्टली क्यू नोट ही है, वो आपका जीरो है।
डी टू इनडायरेक्टली आपका क्या है, क्यू वन है, वो भी आपका जीरो है। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही आप क्लॉक पल्स से पहले इनपुट्स का स्टेटस चेक कर सकते हो, तो जैसे ही आप फर्स्ट क्लॉक अप्लाई करोगे इन कोरस्पॉन्डिंग फ्लिप फ्लॉप्स की इनपुट उन फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट बन जाएगी, जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो फर्स्ट क्लॉक पल्स के बाद आपको क्या मिलेगा, डी, डी नोट वन यानी क्यू नोट आपका वन हो जाएगा, जो इनपुट है वही आउटपुट होती है डी फ्लिप फ्लॉप में। डी वन जीरो है तो क्यू वन भी आपका जीरो होगा, डी टू जीरो है तो क्यू टू भी आपका जीरो होगा। अब दोस्तों बात करते हैं सेकंड क्लॉक पल्स की। सेकंड क्लॉक पल्स अप्लाई होने से पहले हमारे पास ये आउटपुट स्टेटस हमें मिल चुका है। अब यहाँ से जो क्यू टू जीरो है ये फिर से नोट गेट से पास होगा और सेकंड क्लॉक पल्स अप्लाई होने से पहले जीरो का जो बार है दैट इज वन, वो आपका डी नोट पे अवेलेबल हो जाएगा। अब दोस्तों जो आपका, अ, क्यू नोट है वो आपका क्या है, इनडायरेक्टली वो आपका डी वन में चला जाता है। तो क्यू नोट अगर वन मिला है तो इसका मतलब डी वन आपका वन हो चुका है। फिर दोस्तों जो आपका क्यू वन है वो आपका डी टू में चला जा चुका है, तो क्यू वन अगर आपका जीरो है तो इसका मतलब डी टू भी आपका जीरो होगा। तो अब इसके बाद आप जब सेकंड क्लॉक पल्स अप्लाई करोगे तो ये जो इनपुट्स हैं ये आपकी कोरस्पॉन्डिंग फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट बन जाएंगी, यानी डी नोट अगर वन है तो अब क्यू नोट भी वन होगा। अब दोस्तों डी वन अगर वन है तो क्यू वन भी आपका वन होगा, और अगर डी टू आपका जीरो है तो क्यू टू आपका जीरो होगा। अब इसके बाद हम बात करते हैं बिफोर थर्ड क्लॉक पल्स आपके इनपुट्स का क्या स्टेटस होगा। आफ्टर सेकंड क्लॉक पल्स ये आउटपुट आ चुकी है। अब ये जो जीरो है क्यू टू ये फिर से नोट गेट से पास होते हुए वन हो जाएगा, यानी definitely before third clock pulse D naught अभी भी आपका हाई लॉजिक ही रहेगा। फिर दोस्तों जो आपका क्यू, क्यू नोट है वो वन है, क्यू नोट आपका डी वन में जाता है, यानी ये भी वन है। फिर दोस्तों क्यू वन आपका हाई लॉजिक है, क्यू वन आपका डी टू में चला जाता है, ये भी आपका हाई लॉजिक रहेगा। अब इसके बाद जैसे ही आप थर्ड क्लॉक पल्स अप्लाई करोगे तो ये जो इनपुट आपकी बिफोर थर्ड क्लॉक पल्स थी, आफ्टर थर्ड क्लॉक पल्स ये इनपुट्स उन्हीं फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट बन जाएंगी, यानी ये आपका वन हो जाएगा, ये आपका वन हो जाएगा और ये भी आपका वन हो जाएगा, राइट। अब दो, दोस्तों बात करते हैं बिफोर फोर्थ क्लॉक पल्स, यानी थर्ड क्लॉक पल्स के बाद आउटपुट्स का स्टेटस ये रहेगा और फोर्थ क्लॉक पल्स अप्लाई होने से पहले हमारी जो इनपुट्स हैं उनका स्टेटस चेक कर लेते हैं। क्यू टू वन हो चुका है, वन का बार जीरो, यानी अब डी नोट आपका जीरो होगा। फिर दोस्तों जो आपका क्यू वन है वो वन है, क्यू वन आपका डी टू होता है, यानी वो आपका वन होगा। फिर जो आपका क्यू नोट वन है, क्यू नोट आपका डी वन है, इसका मतलब डी वन भी आपका क्या है, वन है। तो ये स्टेटस होगा हमारा। अब जैसे ही आप फोर्थ क्लॉक पल्स अप्लाई करोगे, ये जो जीरो है डी नोट का, ये क्यू नोट पे चला जाएगा।
अब जो डी वन वन है वो आपका क्यू वन में चला जाएगा, जो डी टू वन है वो अब आपका क्यू टू में चला जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं फिफ्थ क्लॉक पल्स से पहले। फोर्थ क्लॉक पल्स के बाद हमारा ये स्टेटस आ चुका है आउटपुट्स का। अब हम बात करेंगे before fifth clock pulse inputs क्या बत-, क्या क्या होंगी। क्यू टू वन है, वन का कॉम्प्लीमेंट आपका जीरो होता है, यानी डी नोट आपका जीरो हो चुका है। अब दोस्तों, अ, जो क्यू वन है वो आपका वन है, क्यू वन और डी टू आपका सेम होता है, यानी डी टू आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं क्यू नोट, क्यू नोट क्या है, जीरो, इसका मतलब क्यू नोट आपका क्या है, डी वन ही है, इसका मतलब यहाँ पे डी वन आपका जीरो हो जाएगा। तो बिफोर फिफ्थ क्लॉक पल्स आपका ये स्टेटस रहेगा इनपुट्स का। अब जैसे ही फिफ्थ क्लॉक पल्स अप्लाई करोगे ये इनपुट्स अब उन्हीं फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट बन जाएंगी। तो डी नोट जीरो यानी क्यू नोट आपका जीरो, डी वन आपका जीरो यानी क्यू वन आपका जीरो। अब दोस्तों डी टू आपका वन यानी क्यू टू आपका वन। तो अब दोस्तों बात करते हैं, अ, बिफोर सिक्स्थ क्लॉक पल्स, ये हमारा लास्ट स्टेप होगा। इसके बाद हमारी जितने भी ये आउटपुट्स हैं ये रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अब ये जो वन है, ये वन आपका क्या होगा, बिफोर सिक्स्थ क्लॉक पल्स आपका ये जो वन है ये आपका इस नोट गेट से पास होके यहाँ जीरो बन चुका होगा। अब जो आपका क्यू वन है ये जीरो है, क्यू वन आपका डी टू ही है तो डी टू भी आपका जीरो है। अब क्यू नोट आपका जीरो है और क्यू नोट किस में जाएगा, डी वन में, तो इसका मतलब डी वन भी जीरो है। तो इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि सिक्स्थ क्लॉक पल्स अप्लाई होने से पहले आपके तीनों फ्लिप फ्लॉप्स के इनपुट आपकी जीरो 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 बन चुकी हैं। तो इसका मतलब जैसे ही आप सिक्स्थ क्लॉक पल्स अब अप्लाई करोगे तो सभी फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट जीरो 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 बन चुकी होंगी। अब इसके बाद आप चाहें तो सेवन्थ क्लॉक पल्स में सेम कर सकते हो, लेकिन आप देखोगे कि ये वाली जो सीक्वेंस है ये वाला सीक्वेंस आपका फिर से रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी सेवन्थ पे ये मिलेगा, एट्थ पे ये मिलेगा, नाइन्थ पे ये मिलेगा, लाइकवाइज। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम तीन फ्लिप फ्लॉप्स यूज़ करते हैं तो तीन फ्लिप फ्लॉप्स की हेल्प से हम ये कह सकते हैं कि हमें सिक्स पॉसिबल स्टेट्स मिलती हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पे कहा था जो नंबर ऑफ स्टेट्स हैं those are equal to two into number of flip flops. अब दोस्तों इसका हम क्या करेंगे, एक बार वेव फॉर्म्स डिस्कस कर लेते हैं। क्यू नोट का वेव फॉर्म बनाएंगे, यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पे ये हाई लॉजिक रहेगा। ये पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड है तो आप राइजिंग एज है उसको मार्क कर लीजिए। इसका मतलब हमारे जो फ्लिप फ्लॉप हैं सिर्फ इसी राइजिंग एज इंटरवल्स में काम करते हैं। तो ये आपका फर्स्ट पे हाई लॉजिक है, सेकंड पे फिर हाई लॉजिक है, थर्ड पे फिर हाई लॉजिक है और फोर्थ क्लॉक पल्स पे ज़ीरो हो जाता है। फोर्थ क्लॉक पल्स यानी ये, इसके बाद ये दोस्तों आपका सिक्स्थ क्लॉक पल्स तक ज़ीरो रहेगा। ये आपका क्यू नॉट है। अब बात करते हैं क्यू वन की। क्यू वन आपका क्या है, पहली क्लॉक पल्स पे ज़ीरो है, यहाँ देख सकते हो, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पे हाई लॉजिक्स है। पहली क्लॉक पल्स पे आपका ज़ीरो है, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ पे हाई लॉजिक्स है। यहाँ पे ये आपका सेकंड स्टार्ट होगा, अब आपका थर्ड स्टार्ट होगा, अब आपका फोर्थ स्टार्ट होगा और अब इसके बाद दोस्तों ये लॉजिक लो हो चुका होगा। अब दोस्तों बात करते हैं क्यू टू की। क्यू टू आपका first and second clock pulse तक लॉजिक लो है, ये आपका फर्स्ट है यानी लॉजिक यहाँ पे लो है, ये आपका सेकंड पे भी लॉजिक लो है। अब दोस्तों थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लॉक पल्स पे लॉजिक हाई है, तो ये जो थर्ड क्लॉक पल्स है इस इंटरवल पे काम होगा और ये कब तक सेम रहेगा, जब तक सेम नेक्स्ट नेक्स्ट जो राइजिंग एज है वो नहीं मिल जाती। इसका मतलब फोर्थ क्लॉक पल्स पे भी आपका लॉजिक हाई है, इसका मतलब फिफ्थ क्लॉक पल्स पे भी आपका क्या है, लॉजिक हाई है, और सिक्स्थ क्लॉक पल्स पे आपका वापस से जीरो हो जाता है। तो दोस्तों ये है आपका Johnson Ring Counter के आउटपुट्स का वेवफॉर्म्स। अब दोस्तों बात करते हैं कुछ जनरल नॉलेज। तो ये है हमारा नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स, यहाँ पे हमने कितना यूज़ किया, तीन, तीन। अगर मैं इन जनरल बोलूँ तो मान लीजिए N number of flip flops हम यूज़ करेंगे तो नंबर ऑफ स्टेट्स कितना हुआ दोस्तों, हमारा पॉसिबल नंबर ऑफ स्टेट्स सिक्स है, क्योंकि उसके बाद भी अगर हम क्लॉक पल्स अप्लाई करेंगे तो स्टेट्स हमारी फिर से रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो आमतौर पे कह सकते हो इन जनरल टू इंटू एन आपकी पॉसिबल नंबर ऑफ स्टेट्स हैं। Unused कितनी होंगी, हमें पता है कि two raise to power n maximum number of states हो सकती हैं, यानी टू की पावर थ्री that is eight, तो एट माइनस सिक्स तो टू यहाँ पे Unused होंगी। इन जनरल आप बोलोगे two raise to power n minus two n, ये आपकी Unused States हैं। अब अगर एफ इनपुट फ्रीक्वेंसी आपको दे रखा है और वो फ्रीक्वेंसी आपकी Johnson Ring Counters में जाती है तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या होगी, input frequency divided by total number of possible states. तो total number of possible states कितनी होती है, टू इंटू एन, या आप पर्टिकुलर एग्जांपल में कह सकते हो एफ इन डिवाइडेड बाय सिक्स। तो ये आपका आउटपुट फ्रीक्वेंसी का एक्सप्रेशन होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने Johnson Ring Counter को इन डिटेल एक्सप्लेन किया है। I hope आपको अच्छे से ये समझ आ गया होगा। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.